अपनी हर सुबह की शुरुआत कीजिए भगवान को बहुत सारा धन्यवाद देते हुए। हम लकी हैं कि हम आज सुबह उठ पाए, नहीं तो बहुत से लोग शायद आज सुबह उठ भी नहीं पाए। और हमेशा हर वक्त शिकायतों की पोटली तैयार मत रखिए, बस जो है जितना है उसमें ही भगवान को हमेशा धन्यवाद दीजिए, क्योंकि जो हम लोगों के पास है उतना भी शायद बहुत से लोगों के पास नहीं है। तो गुड मॉर्निंग दोस्तों, स्वागत है आपका BerealbeSimple में। आज की वीडियो मैं शुरुआत कर रही हूँ सुबह के करीब साढ़े छः बजे से। तो आज मैं थोड़ा सा लेट उठी हूँ साढ़े छः बजे, क्योंकि आज sunday है। और उसके बाद अपनी <laughs> एक्सरसाइज वगैरह करने के बाद मैं नीचे आई हूँ। मुँह हाथ धो के मैंने अपना गर्म पानी, जो कि मैं रोज़ पीती हूँ एक चम्मच शहद के साथ, वो पी रही हूँ। और यहाँ पे बैठ के मैं थोड़ा सा रिलैक्स हूँ, क्योंकि आज किसी भी चीज़ की जल्दी नहीं है। और वैसे भी मैं रोज़ सुबह जल्दी उठ के एक घंटा अपने आप के लिए निकाल ही लेती हूँ, ताकि मुझे भागा दौड़ी में कोई काम ना करना पड़े और आराम से बैठकर मैं अपना पूरा दिन प्लान कर सकूँ। वैसे मैं पूरा दिन अपना रात को ही प्लान करके सोती हूँ, लेकिन सुबह को एक बार फिर से ठंडे दिमाग से उस सभी का रिवीजन करना होता है दिमाग में कि आज करना क्या-क्या है। तो अभी गर्म पानी पीते हुए मैं बस यही सोच रही हूँ कि कैसे कैसे शुरू करना है, क्या-क्या करना है। और यहाँ पे मैं अपनी स्किन को देख देख के खुश हो रही हूँ, क्योंकि जब हम अच्छे से अपने पानी का इंटेक लेते हैं, मतलब पानी खूब अच्छे से हम पीते हैं, पूरा दिन में हाइड्रेट अपने आप को रखते हैं, तो स्किन आपकी अपने आप ही अच्छी रहने लगती है, आपको किसी मेकअप प्रोडक्ट की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। और मुझे सुबह-सुबह का अपना ये लुक इतना पसंद है कि इतना तो मुझे शायद अपना कोई मेकअप का लुक भी पसंद नहीं आता। सुबह-सुबह ये क्लियर स्किन और ये सिंपल सा लुक मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है। I love this. आप लोगों को भी क्या मेरा ये सिंपल सा लुक पसंद है, बताइएगा। तो अब पानी वगैरह पीने के बाद बस मैं जाऊंगी अब किचन की तरफ, क्योंकि एक्सरसाइज वगैरह मेरी हो चुकी है, झाड़ू मैंने लगा ली है, उसके बाद ही मैं पानी वगैरह पीने के लिए बैठी थी। और अब बारी है किचन में एंट्री करने की, किचन में हाजिरी लगाने की, क्योंकि sunday हो या मंडे, किचन से तो कभी मतलब छुट्टी होती नहीं है। हाँ, इतना है कि थोड़ा लेट सवेर चल जाता है। तो किचन में आने के बाद सबसे पहले मैंने ये बर्तनों का टोकरा खाली किया और आज ये पूरा खाली हो गया, नहीं तो कभी-कभी इसमें एक आधा बर्तन रह ही जाता है। आज ये पूरी तरह से खाली हो गया।
आप सभी को नमस्ते, गुड मॉर्निंग। और अब बज चुके हैं सुबह के दस। तो आज हम लेट चल रहे हैं, sunday है इसलिए अब सब अपना sunday एंजॉय कर रहे हैं। हालांकि मैंने कुछ ज़्यादा एंजॉय नहीं किया, मैंने बस वही अपने आधे घंटे की नींद फालतू ली थी।
मतलब करीब मैं साढ़े छः बजे उठी थी आज, बस इतना ही हुआ, ज़्यादा लेट मैं करती नहीं हूँ। क्योंकि लेट अगर मैं कर भी दूँ तो आदत वही है मतलब पाँच से और साढ़े पाँच के बीच में उठने की। तो पाँच साढ़े पाँच के बीच में आँख तो खुल जाती हैं, लेकिन वही ना कि पता होता है कि आज कुछ जल्दी नहीं है, किसी को जाना नहीं है, ऐसा कोई ख़ास मतलब किसी का लंच पैक नहीं करना। तो बनाना तो है आज कुछ खास, आज मैं बना रही हूँ आलू के पराठे और आलू मैंने रात ही बॉईल कर दिए थे, जैसे मैंने आपको दिखाया था। सुबह उठ के बस इतना किया है मैंने कि जब मैं अपना पानी वगैरह पीती हूँ उसके बाद मैंने उसको आलूओं को छील के रख दिया था अच्छे से। रात में जब मैंने बॉईल किया था तब मैं उन्हें छील के नहीं रखती हूँ और मैंने बताया भी था कि छील के आप मत रखिए। तो अगर बिना छिले आप आलूओं को फ्रिज में रखते हैं तो आप उन्हें करीब आप दो से तीन दिन उन उबले हुए आलूओं को चला भी सकते हैं, मतलब चल जाते हैं फ्रिज में दो से तीन दिन। हालांकि मैं इतने दिन नहीं रखती हूँ, बस मैं इतना ही करती हूँ कि आज आलू बॉईल किए तो कल तक उन्हें इस्तेमाल कर लूँ और हो ही जाते हैं। इतनी बड़ी कोई मील प्लानिंग मैं नहीं करती हूँ कि एक एक हफ्ते की मैं मील प्लानिंग करके चलूँ। तो अब हम बना रहे हैं आलू के पराठे और टाइम हो गया है दस। देखिए मैं दिखाती हूँ आपको, दिख रहा है दस बज चुके हैं। लेकिन ये है कि सारा काम निपट चुका है, काम अब कुछ बाकी नहीं है। झाड़ू पोछा साफ सफाई, मैं नहा चुकी हूँ और राम नहा चुका है, पवन और वानी को नहाना बाकी है अभी। तो बस मैं पराठे बना लेती हूँ, जब तक वो भी उठ के आ जाएंगे और नहा धो के हम लोग सब खाएंगे गर्मा गर्म पराठे। और पराठे मुझे थोड़े से आज एक्स्ट्रा बनाने हैं क्योंकि पवन को जहाँ जाना है वो वहाँ पे पराठे लेके जाएगा। वहाँ पे मतलब कैसे मैं बताऊँ आपको, जहाँ पे मेरी ससुराल है वहाँ के बच्चे हैं, मेरी फ्रेंड के ही बच्चे हैं वो, तो वो वहाँ पे रह रहे हैं और वो वहाँ पे नीट का एग्ज़ाम क्लियर करने की तैयारी कर रहा है, बेटा है रितेश। तो उसने बोला था पवन को कि आप आंटी के घर जाओगे ना तो उनको आलू के पराठे बोलना बनाने के लिए। तो पवन ने भी आलू के पराठे ही बोले थे कि आलू के पराठे बना दो, तो इसलिए तो बनाने तो थे ही मुझे आलू के पराठे, तो इसलिए मैंने आलू थोड़े से एक्स्ट्रा बॉईल कर लिए थे। तो अब मैं इन सब बच्चों के लिए बना रही हूँ आलू के पराठे, ये खाएंगे और पवन लेकर भी जाएगा।
तो अब शुरुआत करते हैं हम आलू के पराठे बनाने की। यहाँ पे है आलू, ये मैंने रात ही बॉईल कर लिए थे और ये वीडियो पिछली वीडियो के ही कंटिन्यूशन में है, मतलब पिछली वीडियो के ही अगले दिन का ये शूट है जब मैंने बताया था कि मैंने रात में आलू उबाल के रखे थे और इससे पहले जो मैंने वीडियो अपलोड की थी वो इसी बारे में थी। तो आप लोगों को इस वीडियो से पहले वो भी वीडियो एक बार देख लेनी चाहिए, मैं लिंक प्रोवाइड करा दूँगी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उस वीडियो का। तो आलू का मसाला बनाने से पहले मैं यहाँ पे पहले आटा बना रही हूँ। आटे में मैंने थोड़ा सा बेसन मिलाया है, करीब एक कटोरी, थोड़ा सा नमक, हल नमक, मिर्च और सौंफ धनिया का पाउडर, जीरा और थोड़ा सा हींग। तो बिल्कुल प्लेन आटा मैं नहीं बनाती हूँ किसी भी पराठे के लिए, मतलब या तो मुझे आलू का पराठा बनाना हो, मूली का, गोभी का, किसी भी चीज़ का फिलिंग वाला पराठा अगर मुझे बनाना है, यहाँ तक कि अगर मैं सिंपल पराठे भी बनाती हूँ तो उसमें भी हल्का सा नमक मिर्च डाल के ही मैं बनाती हूँ, जीरा, नमक, मिर्च और ये थोड़े से मसाले डाल के, ताकि जो बाहर की परत है पराठों की वो भी थोड़ी सी फ्लेवरफुल हो जाए, मतलब वो बिल्कुल प्लेन ना रहे।
और यहाँ पे मैं आटा बनाने के लिए गर्म पानी इस्तेमाल कर रही हूँ। कभी भी जैसे रोटी, पूरी, पराठा, किसी भी चीज़ का आटा मुझे बनाना होता है तो मैं उसमें हमेशा गर्म पानी ही इस्तेमाल करती हूँ, हल्का गर्म पानी। तो इससे आटा हमारा बहुत ही नरम बनता है और जितनी मेहनत हम आटे को गूँथने में कर लेते हैं ना, उतनी ही कम मेहनत हमारे पेट को फिर उसको पचाने में करनी होती है। मतलब आटे को खूब अच्छे से आप गूँथिए, उससे आपकी रोटियाँ नरम भी बनेंगी और फिर वो पचाने में भी आसानी होगी, चाहे आप फिर उससे रोटी बनाएँ, पूरी या पराठा, जो भी। अब आटा मैंने बना के एक साइड रख दिया है, उसको 10-15 मिनट लगेंगे थोड़ा ठीक से सेट होने में। तब तक मैं यहाँ पे फिलिंग तैयार कर रही हूँ। आलू के साथ मैंने प्याज काटी है, दो प्याज मैंने इसमें काटी हुई हैं और सौंफ धनिया का पाउडर डाला है, थोड़ा सा जीरा डाला है मैंने इसमें और थोड़ी सी मैंने इसमें डाली है लाल मिर्च, थोड़ा सा हींग भी डाला है। हरी मिर्च भी डालनी है मुझे, लेकिन वो मैं बाद में डालूँगी। अभी मैंने इसमें अजवाइन डाली है और ये है सूखा हुआ पुदीना। अगर आपके पास फ्रेश पुदीना हो तो आप वो डालिए, उसका स्वाद और भी ज़्यादा बेहतर आता है। तो आज धनिया नहीं था मेरे पास, इसलिए मैंने पुदीना डाल लिया। और सबसे लास्ट में यहाँ पे नमक मिला के अच्छे से मैं ये फिलिंग तैयार कर रही हूँ। और चम्मच से आप कितना भी मिला लो, जब तक हाथ से आप उस चीज़ को नहीं मिलाओगे तो वो शायद अच्छे से मिलती ही नहीं है। तो थोड़ी सी फिलिंग मैंने बिना हरी मिर्च वाली अलग निकाल के रख दी है और यहाँ पे मैंने थोड़ा सा दलिया भिगो दिया है। ये राम के लिए मुझे बनाना है शाम को, हालांकि लेकिन अभी भिगो के रख दिया है मैंने, अच्छे से भीग जाएगा तब तक।
आलू की फिलिंग हमारी बन गई, हरी मिर्च वाली और बिना मिर्च वाली। ये देखिए, हरी मिर्च वाली भी बन गई और बिना मिर्च वाली वो रखी है अलग से। और आटा भी मेरा सेट हो गया है। अभी पहले पराठे सेकने से पहले दो से तीन मिनट का लूँगी रेस्ट, मतलब रेस्ट नहीं, मुझे पानी पीना है तो बैठ के पानी पीऊंगी, दो से तीन मिनट का रेस्ट भी हो जाएगा और तब तक ये सब भी अच्छे से सेट हो जाएगा। और ये मैं अपने एप्रन के साथ, <laughs> क्योंकि बिना एप्रन के मुझसे रसोई में कुछ भी काम नहीं होता। मुझे अगर एक रोटी भी बनानी है ना तो मुझे एप्रन पहनने की आदत है और अच्छी आदत है, कपड़े भी गंदे नहीं होते इससे। नहीं तो मतलब किचन में हर किसी को होनी ही चाहिए ये कि एप्रन पहन के वो काम करें। इससे हमारे बहुत सारे, देखिए एक तो कपड़े गंदे होने से बच जाते हैं, नहीं तो कभी-कभी कपड़ों पे ऐसे धब्बे लग जाते हैं तेल के या किसी ग्रेवी के कि वो छुटते ही नहीं है। तो एक तो बिना फालतू की मेहनत हो जाती है हमारी, ऊपर से कपड़े खराब हो जाते हैं। तो एक सिंपल सा एप्रन पहनने से अगर ये सब कुछ सॉल्व होता है तो ज़रूर पहनना चाहिए। तो मैं तो हमेशा एप्रन पहन के ही काम करती हूँ। हालांकि ये तो बाजार का है खरीदा हुआ, मैंने घर पे भी बनाए हुए हैं अपने दो एप्रन। तो एप्रन मुझे सबसे ज़्यादा लगते हैं, मतलब दो से तीन एप्रन है मेरे पास। आज ये इस्तेमाल किया धुल जाएगा, फिर उसके बाद अगला, इस तरह से। तो अभी ज़्यादा बात नहीं करती मैं पहले पी लेती हूँ पानी। तो ले आई मैं अपना पानी और पहले मैं अपना पानी पी लेती हूँ। और घड़े का पानी पी के ना दिल खुश हो जाता है। आप लोग भी प्लीज़ ज़रूर घड़े का पानी पीजिए, फ्रिज का पानी मत पीजिए, बहुत बीमारियाँ बढ़ाता है फ्रिज का पानी। एक बार ट्राई करके देखिए। मैंने जैसे पहले भी बताया था, मुझे 10 से 12 साल हो चुके हैं। हाँ, वानी ग्यारह साल की हो चुकी है और वानी के पैदा होने से एक, एक साल पहले से हमने घड़े में पानी रखना शुरू किया था और फ्रिज का पानी बिल्कुल बंद है। सिर्फ दो बोतलें हैं मेहमानों के लिए, जिसे पीना है पी सकते हैं, हमारे लिए सिर्फ घड़ा।
और बस अब आटे को मैंने अच्छे से सेट किया। यहाँ पे 10-15 से 10-15 मिनट से ज़्यादा ही हो चुके थे आटे को रखे हुए और आटा हमारा खूब अच्छे से नरम तैयार हो गया पराठों के लिए। और यहाँ पे सबसे पहले मैं बना रही हूँ गाय के लिए रोटी। तो सुबह सबसे पहले गाय के लिए ही रोटी बनती है, या तो सुबह बनती है या अगर सुबह किसी दिन नहीं बन पाती है तो फिर मैं दोपहर में बनाती हूँ। तो सबसे पहले दो रोटी गाय की, उसके बाद सिंपल वाला पराठा राम का, और उसके बाद ही मैं फिलिंग वाले पराठे बनाऊँगी। तो जो फिलिंग मैंने बिना हरी मिर्च की निकाली थी, मतलब उसको मैं बनाऊँगी वानी के लिए और अपने लिए भी। मुझे भी हरी मिर्च इतनी पसंद नहीं आती है, मतलब लाल मिर्च तो मैं डाल लेती हूँ, डाली भी है मैंने थोड़ी सी, लेकिन हरी मिर्च वाले मतलब जो फिलिंग के पराठे होते हैं वो मुझसे भी नहीं खाए जाते। तो जो कम मिर्च वाली फिलिंग है, मतलब बिना हरी मिर्च वाली है, उसमें से मैं अपने और वानी के लिए बनाऊंगी और बाकी के मैं पवन के लिए बनाऊंगी और जो ले जाने के लिए बनाने हैं वो भी। तो देखिए यहाँ पे मैं दिखा रही हूँ, जब आटा हमारा अच्छे से बना होता है ना, तो बेलन या जहाँ पे भी आप बना रहे हो, चकले पे या काउंटर टॉप पे, वो बिल्कुल भी गंदा नहीं होता है। और अब मैं पराठे सेकती जा रही हूँ। पहले भी मैंने बहुत बार शेयर किया है आलू के पराठे बनाने की तकनीक, टेक्निक <laughs> और कोई टेक्निक नहीं है हालांकि इसमें, बस अच्छे से आपको आटा बनाना है, फिर उसमें खूब अच्छे से फिलिंग भरनी है और इस तरह से दबा दबा के धीमी आंच पे आपको पराठों को सेकना है। आंच अगर आप ज़्यादा तेज़ कर देंगे तो फिर वो पराठे जले जले बनेंगे। और उसके बाद ये तवे की सफाई हर बार पराठा बनाने के बाद, ये भी मैं हर बार आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ। और पराठों का साइज़ आप यहाँ पे देख ही रहे होंगे, मतलब सब बोलते हैं मुझे इस बारे में कि मैं बड़े मतलब बड़े बड़े पराठे बनाती हूँ, थोड़े हैवी पराठे। हस्बैंड भी यही बोलते हैं कि एक पराठे में पेट भरता नहीं है और दो खा लूँ इतनी हिम्मत नहीं होती, लेकिन फिर भी वो दो पराठे खा लेते हैं। और पता नहीं क्यों मुझसे छोटे-छोटे वो पतले-पतले से पराठे बनते ही नहीं हैं, हमेशा इस तरह के ही हैवी पराठे बनते हैं मुझसे। तो लंच हमारा हो गया, लंच कहूँ इसको brunch कहूँ क्या कहूँ, तो सबने खा लिए अच्छे से। और यहाँ पे वानी, इसके कान में थोड़ी सी दुखन लग रही है तो मैंने थोड़ा सा नारियल का तेल लगा दिया है गरम करके। और ये नहा तो चुकी है लेकिन इसने अपने कपड़े चेंज नहीं किए, वही वाले पहन लिए हैं क्योंकि इसने कल शाम को ही अपने कपड़े चेंज किए थे। दिन में दो तीन जोड़ी कपड़े चेंज करती रहती है। और यहाँ पे वानी पवन के साथ चिपकी हुई लेटी हुई है, जब तक पवन रहेगा ये इससे एक इंच भी दूर नहीं होने वाली है। और जब सबने खाना खा लिया उसके बाद रसोई से एक थोड़ा सा ब्रेक लेकर मैं आई थी ऊपर। दरअसल ऊपर के कमरे की सफाई अभी बची हुई थी तो वो मैंने की है। और उसके बाद मैं बाहर आई हूँ तो देखा है गुल दोपहरी के बहुत सारे फूल खिले हुए थे, ये पिंक वाले, और स्नेक प्लांट में छोटे-छोटे उसके बेबी प्लांट आए हुए थे। और इसी में मैंने कुछ गेंदे के फूल भी डाल दिए थे नवरात्रों के दौरान, जो बची हुई माला के फूल थे, तो उसके भी छोटे-छोटे सी पौध इसमें आ गई हैं। छोटी क्या काफ़ी बड़ी हो गई हैं वो पौध। और ये तुलसी का पौधा मैंने दो लगवाए थे, एक हरी तुलसी और एक ये काले वाली तुलसी।
तो इनको रामा श्यामा बोलते हैं शायद, ज़्यादा नहीं पता है मुझे। तो हरे वाली तुलसी तो चल नहीं पाई, लेकिन ये काले वाली तुलसी बहुत अच्छे से चल रही है और छोटे छोटे पत्ते इस पर खूब सारे आ रहे हैं, जिससे ये खूब घनी हो जाएगी। और उसके बाद मैं दिखाती हूँ आपको एक पौधा मतलब एक पेड़ जो ऊपर मैंने रखा हुआ है। वो एक मतलब बहुत पहले मैंने लगाया था, करीब सात आठ साल पहले मैंने लगाया था। वो जब तक हरा रहा तब तक हरा रहा, लेकिन उसके बाद वो फिर अचानक से सूख गया। ये देखिए, इसकी बात मैं कर रही हूँ, बीच में जो ये पौधा है, तो उसके आसपास की मैंने डंडियाँ तोड़ दी, लेकिन जड़ इसकी निकल नहीं पाई, तो इसलिए मैंने ऐसे ही छोड़ दी। और इसमें भी मैंने कुछ गेंदे के फूल डाल दिए थे, तो इसके आसपास भी खूब हरियाली आ गई है। तो इससे मुझे थोड़ा सा ये सबक भी मिलता है कि आप चाहे कितना भी बुरे हालात में हो, कितना भी नेगेटिव आप सोच रहे हों, लेकिन अगर आपके आसपास थोड़ी सी पॉजिटिविटी आ जाए तो आपकी वो नेगेटिविटी अपने आप ही दूर हो जाती है। मतलब एक सूखा हुआ पौधा भी अपने आसपास उगे हुए छोटे छोटे हरे पौधों से खूबसूरत लगने लगता है। और यहाँ पे मैंने कुछ पौध काट के रखी थी छोटी छोटी पौधे इसकी गुल दोपहरी की, तो वहाँ उसको मैं छोटे छोटे प्लांटर्स में लगाने का प्लान कर रही हूँ। यहाँ पे ये जो सामने मैं जगह दिखा रही हूँ, यहाँ पे मुझे रखने हैं वो प्लांटर्स, और बोतल से मुझे बनाने हैं। दो दो लीटर की जो कोल्ड ड्रिंक वगैरह की बोतल होती है ना, वो मेरे पास पड़ी हुई हैं, तो उनमें लगाने का प्लान है मेरा। तो देखती हूँ कब तक मेरा प्लान ये कामयाब हो पाएगा। मैंने काट के रखी हैं छोटी छोटी पौध इसकी, तो देखिए कितने सारे फूल यहाँ पे खिले हुए हैं। ये टहनियाँ बहुत लंबी लंबी हो गई थी ना, तो ये मैंने काट के रख ली थी। और उसके बाद बैक टू किचन, अब मैं आई हूँ दोबारा से एक और राउंड किचन में बना आ, किचन में आ, पराठों का बनाने के लिए। ये वो वाले पराठे हैं जो पवन को लेके जाने हैं। और यहाँ पे मैं दोबारा से एक बार फिर आपको बता रही हूँ, देखिए आटे में मतलब थोड़ा नरम आप आटा बनाइए, उसमें खूब सारी फिलिंग भरिए और पराठे को जितना हो सके हाथ से बड़ा करने की कोशिश कीजिए। उसके बाद बस थोड़ा सा ही उस पर चकला आप, चकला नहीं बेलन, सॉरी, थोड़ा सा ही बेलन आप उस पर इस्तेमाल कीजिए बस। और उसके बाद आपका बड़ा सा हैवी सा पराठा तैयार हो जाएगा, जैसा मैं बनाती हूँ। बाकी आप लोग चाहें तो वो छोटे-छोटे पतले-पतले पराठे भी बना सकते हैं, आपकी चॉइस है ये पूरी तरह से। मुझे ऐसे ही बड़े-बड़े पराठे पसंद हैं। और धीमे-धीमे आंच पे उनको सेक लीजिए। फिर उसके बाद सब पराठे सिक गए थे और अब मैं कर रही हूँ पैकिंग की तैयारी। और यहाँ पे जो पराठे मैं रख रही हूँ, देखा होगा आपने, मैंने प्लेट में नीचे कपड़ा लगाया हुआ है, उसके बाद ऊपर मैं पराठे रख रही हूँ ताकि वो नीचे से गल ना जाए पराठे, नहीं तो अगर डायरेक्ट प्लेट पे रख दूँगी ना तो वो गल जाएंगे। तो ये छोटी-छोटी सी tips होती हैं रसोई में काम करने की, जो सबको पता होनी चाहिए। मुझे पता है इसलिए मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ। और यहाँ पे पराठे मैंने पैक कर दिए हैं। पहले मैंने उसको पेपर में पैक किया, फिर उसके बाद कपड़े जो किचन नैपकिन होता है उसमें मैंने पैक किया।
और अब देखिए दो बज चुके हैं, पवन भी निकलने की तैयारी कर रहा है। जब तक पवन अपनी पैकिंग कर रहा है तब तक मैंने ये सारी रसोई साफ़ कर दी अच्छे से। दो तीन पराठे एक्स्ट्रा बचे हुए हैं वो मैंने रख दिए हैं। वानी को चाहिएंगे वो शाम को मांगेगी ज़रूर चार पाँच बजे के आसपास। और दलिया मैंने भिगो के रखा हुआ है, जैसे मैंने बताया था राम का, वो मुझे बनाना है अभी। और ये बर्तनों की बारात ये तो हमेशा ही हाजिर रहती है, लेकिन इसको थोड़ी देर में मैं मतलब अटेंड करूँगी बर्तनों की बारात को। और उसके बाद अब पवन जा रहा है और जाते जाते मैं उससे बोल रही थी कि तूने पराठों का फीडबैक तो दिया ही नहीं, मतलब कैसे बने हैं बता के तो जा। लेकिन फाइनली खैर उसने मेरे पराठों को थम्स अप दिया और उसके बाद ही मैंने उसे जाने दिया। मैंने बोला था कि जब तक पराठों का फीडबैक नहीं देगा मैं जाने नहीं दूँगी तेरे को।
तो अभी पवन गया है और जैसे मैंने बताया <laughs> अभी सिंक में बर्तन है, तो अभी मुझे बर्तन करने हैं, दलिया बनाना है राम के लिए। तो अभी मेरे पास करीब पंद्रह से बीस मिनट हैं, तो पंद्रह से बीस मिनट का मैं करूँगी रेस्ट, लेट के, सोऊंगी नहीं क्योंकि सोने के लिए प्रॉपर चाहिए एक से डेढ़ घंटा। पंद्रह बीस मिनट में तो नींद पूरी नहीं होगी और एक से डेढ़ घंटा मेरे पास है नहीं। और पंद्रह बीस मिनट के लिए अगर मैं सो गई और फिर बीच में उठी तो बहुत ज़्यादा सर में दर्द हो जाएगा। तो इसलिए बस पंद्रह से बीस मिनट ऐसे लेट के रेस्ट कर रही हूँ, क्योंकि सुबह से खड़े खड़े पैरों में थोड़ी सी ना मतलब सूजन भी आ जाती है और थोड़ा सा दर्द हो जाता है पैरों में। तो अभी मैं करूँगी पंद्रह से बीस मिनट का रेस्ट और उसके बाद करूँगी अपना बाकी का काम। और वाणी कर रही है अपनी पढ़ाई यहीं पे बैठ के मेरे पास।
और वानी कर रही है अपनी ड्राइंग। और पीछे जो आप देख रहे हो कपड़े, ये मैंने रात जो प्रेस किए थे ना वो अभी यहीं रखे हुए हैं, अभी इनको भी रखना है मुझे, मैं रख ही नहीं पाई। तो फाइनली दस पंद्रह मिनट के आराम के बाद मैं उठी, पहले वो कपड़े वगैरह मैंने सब अलमारी में सेट किए, उसके बाद आई हूँ किचन में और राम के लिए यहाँ पे मैंने दलिया छोका है, सिंपल हींग जीरे से, नमक मिर्च और हल्दी के साथ। सब्ज़ी वगैरह जैसे मैंने पहले पहले भी बताया है बहुत बार कि वो डलवाता नहीं है, इसी तरह से वो खाता है। और मैंने ये देसी घी में छोका है, ऊपर से देसी घी डाल के ही मैं उसको देती हूँ। वो जिम जाने से पहले खाता है करीब एक कटोरी दलिया, और जो बच जाएगा वो मैं शाम को डिनर में खा लूँगी, क्योंकि ये मुझे बहुत अच्छा लगता है दलिया और हेल्दी भी बहुत है। दूध के दलिए से ज़्यादा मुझे नमक का दलिया अच्छा लगता है, तो राम भी खा लेता है और मैं भी खा लेती हूँ इसको।
और अभी करीब चार बजे हुए हैं, मैं इस वीडियो को एंड करती हूँ। कैसी लगी वीडियो बताइएगा, और अगर अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और लाइक भी दीजिएगा इस वीडियो को। Thank you so much for watching. अपना टाइम देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद आप सबका।